नमस्कार, हम उपस्थित हैं advance spoken English class third के साथ। आज का जो सेशन है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। हम बेसिक से एडवांस की तरफ धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, हमारे जो सेंटेंसेज हैं उनका लेवल बढ़ता जाएगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई भी वीडियो मिस ना करें और जो भी वीडियो आपको बताया जाए उनकी बार बार प्रैक्टिस करें। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, मुझे जयपुर जाना है। I am to go to Jaipur. I am to go to Jaipur. Sita को आज यहाँ आना है। Sita is to come here today. Sita is to come here today. Next sentence है, उन्हें कल जयपुर पहुँचना है। They are to reach Jaipur tomorrow. They are to reach Jaipur tomorrow. Next sentence है, मेरे पिताजी को डॉक्टर के पास जाना है। My father is to go to the doctor. My father is to go to the doctor. Next sentence है, मुझे मेरी पत्नी को टेलीफोन करना है। I am to telephone to my wife. I am to telephone to my wife. Next, माताजी को खाना बनाना है। My mother is to cook food. My mother is to cook food. Next, मेरे भाई को स्कूल जाना है। My brother is to go to school. My brother is to go to school. Next, पिताजी को ऑफिस जाना है। My father is to go to office. My father is to go to office. मुझे कपड़े धोने हैं। I am to wash the clothes. I am to wash the clothes. Next, Sarita को घर की सफाई करनी है। Sarita is to clean the house. Sarita is to clean the house. Next, Manish को आज जयपुर जाना है। Manish is to go to Jaipur today. Manish is to go to Jaipur today. Next, Nisha को यहाँ आना है। Nisha is to come here. Nisha is to come here. Next, मेरे मित्रों को भी आज जयपुर पहुँचना है। My friends are also to reach Jaipur today. My friends are also to reach Jaipur today. Next, उन्हें शादी में शरीक होना है। They are to attend the marriage. They are to attend the marriage. Next, मेरे पिताजी को कुछ कपड़े खरीदने हैं। My father is to purchase some clothes. My father is to purchase some clothes. Next, मेरी बहन को खाना बनाना है। My sister is to cook food. My sister is to cook food. Next, मेरे भाई को अपना काम करना है। My brother is to complete his work. My brother is to complete his work. Next, हम सभी को शादी में जाना है। We all are to attend the marriage. We all are to attend the marriage. Next, तुम्हें एक पत्र लिखना है। You are to write a letter. You are to write a letter. Next, उसे मेरे लिए कुछ पुस्तकें लानी है। He is to bring some books for me. He is to bring some books for me. Class third में आज जितने भी सेंटेंस हमने देखे सभी में आपने देखा होगा कि पीछे की तरफ जाना है, आना है, पहुंचना है, करना है, बनाना है, इस प्रकार ना है, नी है, न है आ रहा है। और जब इस प्रकार के सेंटेंस आए तो उनका जो स्ट्रक्चर है बनाने का वो इस प्रकार से होगा। सबसे पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के साथ हमें लगाना होगा इज अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो, और अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो आपको लगाना है आर, और अगर आपका सब्जेक्ट आई आता है तो आपको लगाना है एम प्लस इन्फिनेटिव। अब ये इन्फिनेटिव क्या होता है? इन्फिनेटिव होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू का प्रयोग किया जाता है तो यह इन्फिनेटिव कहलाता है। तो इस प्रकार से हम इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे। अब इसी स्ट्रक्चर को यूज करते हुए हम कुछ और सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करते हैं। सेंटेंस है, हमें मैच खेलना है। We are to play a match. We are to play a match. Next sentence है, तुम्हें स्टेशन जाना है। You are to go to station. You are to go to station. Next sentence है, उसे आज पहुंचना है। He is to arrive today. He is to arrive today. Next sentence है, मुझे उसे टेलीफोन करना है। I am to telephone her. I am to telephone her. Next sentence है, रमेश को श्याम से वार्तालाप करनी है। Ramesh is to discuss with Shyam. Ramesh is to discuss with Shyam. Next sentence है, उसके दोस्तों को शादी में शरीक होना है। His friends are to attend the marriage. His friends are to attend the marriage. Next sentence है, उसे मेरे कपड़े धोने हैं। She is to wash my cloth. She is to wash my cloth. हमने जितने भी सेंटेंस बनाए इस स्ट्रक्चर का यूज करते हुए आपको यहीं नहीं रुकना, इससे आगे बढ़ना है और सेंटेंसेस बनाने हैं और उनकी प्रैक्टिस करनी है, बार-बार प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आप इन स्ट्रक्चर को एकदम पुख्ता अपनी मेमोरी में रख पाएंगे और ज़रूरत पड़ने पे यूज कर पाएंगे। अगर आप जोर से बोलते हुए इनकी प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो फिर एक बार सेंटेंस को बोल लेने से आप ज़रूरत पड़ने पे इसको यूज नहीं कर पाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सेंटेंस को कंटिन्यू रिपीटेशन देंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।